Hello everyone, welcome to All Rounder Siblings. जैसा कि आप सभी को पता है, हम पढ़ रहे हैं ICSE board class eight computer chapter number seven हम पढ़ रहे हैं ऐप डेवलपमेंट। इसका first first part already upload हो चुका है। आई होप आप सभी ने वो पार्ट अच्छे से देखा है एंड आपको समझ में आ गया। कुछ डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आज हम इसका पार्ट टू स्टार्ट करने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, एट्थ क्लास का बहुत सारा कंटेंट आपको मिल जाएगा एंड प्लस सेवन्थ क्लास का भी आपको बहुत सारा कंटेंट हमारे चैनल पर मिल जाएगा ऑफ ICSE BOARD. ठीक है, तो आपको कुछ भी डाउट है और कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा है या कोई टॉपिक है, कोई चैप्टर है जो आपको पढ़ना है, तो class name, class section, sorry section नहीं, क्लास रोल नंबर, क्लास सब्जेक्ट और चैप्टर नेम ये ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके छोटे भाई बहन हैं तो उन्हें सेवन्थ क्लास का कंटेंट उनको आप प्रोवाइड कर सकते हैं हमारे चैनल के थ्रू। ठीक है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। आ, आपको बता दूं पार्ट टू स्टार्ट करने से पहले कि हमने क्या क्या पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में। ऐप्स के बारे में पढ़ा था, ऐप्स क्या होती हैं, टाइप्स ऑफ ऐप्स पढ़े थे जिसमें हमने दो टाइप्स पढ़े थे। डेस्कटॉप ऐप्स पढ़ी थी हमने एंड पढ़ी थी हमने वेब ऐप्स, ठीक है, एंड मोबाइल ऐप्स। ये थ्री टाइप्स की ऐप्स होती हैं, desktop, web and mobile apps. उसके बाद इन सबका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखकर हमने कुछ एग्जांपल्स पढ़े थे इन तीनों के। ठीक है, कुछ सॉफ्टवेयर्स देखे थे और उनका डेस्कटॉप पे कौन सी ऐप्स होती हैं इसकी, कुछ कौन सी वेब ऐप पे, वेब पर अवेलेबल होती हैं, कौन सी मोबाइल ऐप्स पर अवेलेबल होती हैं। ओके, तो ये सभी हमने देखा था। आई होप आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है। तो आज हमें पार्ट टू में नहीं, नेक्स्ट उस पार्ट में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ मोबाइल ऐप्स भी पढ़ा था। ठीक है, मोबाइल ऐप्स का क्लासिफिकेशन पढ़ा था जिसमें हमने नेटिव ऐप्स और हाइब्रिड ऐप्स के बारे में पढ़ा था। Native apps and hybrid apps पढ़ी थी, कौन सी होती हैं। आई होप आप सभी को अच्छे समझ में आ गया है। आज हमें पढ़ना है यूजेज ऑफ कॉमन ऐप्स। जो हमारी कॉमन ऐप्स हैं जो सभी आजकल यूज़ करते हैं, उनके बारे में हम थोड़ा सा इसमें आगे पढ़ने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Apps have become so prevalent today that a suitable can one can be found for almost any job. Apps जो है आज की डेट में इतनी ज़्यादा प्रिवेलेंट हो गई, इतनी ज़्यादा चलने लगी हैं कि एक सूटेबल कोई भी एक अच्छी सी ऐप आप किसी भी जॉब के लिए, किसी भी फंक्शन जो भी को काम आपको करना है उसके लिए आप ढूंढ सकते हो। Whether it is for learning, चाहे आपको सीखना चाहते हो उसके लिए हो, एंटरटेनमेंट के लिए हो, सोशल इंटरेक्शंस के लिए हो, या फिर बैंकिंग, ई कॉमर्स, किसी भी चीज़ के लिए। There is an app for every purpose. हर एक काम के लिए कुछ ना कुछ ऐप है। किसी भी चीज़ से रिलेटेड आप देख सकते हैं, सभी से रिलेटेड आपको ऐप मिल जाएगी। तो इन्हीं ऐप्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला आता है आपका एजुकेशनल ऐप्स, जिसका हम कह सकते हैं कोविड की वजह से जैसे लॉकडाउन हो गया था तो इन्हीं एजुकेशनल ऐप्स ने हमारी स्टडीज़ को क्या किया था, हेल्प किया था, ताकि हमारी स्टडीज़ पे कोई रुकावट ना आए, है ना। With the rapid increase of mobile technology, जैसे जैसे मोबाइल टेक्नोलॉजी इतनी इंक्रीज हो रही है, learning with apps has become fun. Apps के थ्रू लर्निंग एक फ़न बन गया है। लोग, बच्चे जो हैं सभी अच्छे से समझ पाते हैं ऐप्स के थ्रू और ज़्यादा अच्छे से समझ पाते हैं। There is a rapid spread of education to the remotest corners of the world.
एक रैपिड स्प्रेड हो गया है एजुकेशन का पूरे वर्ल्ड के हर एक कॉर्नर में, दूर दूर तक एजुकेशन आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। Today students in the far flung villages can easily access high quality educational resources. आज की डेट में वो बच्चे जो बहुत दूर गाँव में रहते हैं, जहाँ पर ज़्यादा अच्छे स्कूल्स वगैरह नहीं हैं और वो लोग बाहर जाना भी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए भी बहुत हाई क्वालिटी के एजुकेशनल रिसोर्सेज आज की डेट में अवेलेबल हो गए हैं। और कोविड, कोविड जो आया था उसकी वजह से तो और ज़्यादा इनका स्कोप बढ़ गया है। There are apps for all levels of learning. हर तरह की लर्निंग के लिए, चाहे छोटे लेवल पर हो, हाई लेवल पर हो, मीडियम लेवल पर हो, सभी के लिए ऐप्स हैं। Apps not only help the students to learn new concepts but also show you what is being taught in the classrooms. Apps सिर्फ बच्चों को नए कॉन्सेप्ट समझने में ही हेल्प नहीं करती, बल्कि साथ में और क्या देती है, आपको ये शो करती है कि क्लासरूम्स में आपको क्या पढ़ाया जाता है। ऐप्स में आप ये भी देख सकते हो। Students of all age groups can access a treasure chest of information on any topic. सभी एज ग्रुप्स के जितने भी बच्चे होते हैं, सभी जो हैं किसी भी टॉपिक पर कोई भी इंफॉर्मेशन आप ट्रीजर कर सकते हो, निकाल सकते हो, है ना। Educational apps are equally useful for both students and teachers. Educational apps जो हैं वो स्टूडेंट्स के लिए भी यूजफुल होती हैं और टीचर्स के लिए भी यूजफुल होती हैं। The teachers are able to distribute study material quickly, conduct tests and grade the students efficiently by using apps like Google Classroom, Kahoot, etcetera. Teachers के लिए कैसे हेल्पफुल हैं ये एजुकेशनल ऐप्स? टीचर्स क्या करते हैं, वो इजीली स्टडी मटेरियल जल्दी से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं इन ऐप्स के थ्रू, ठीक है, टेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं और स्टूडेंट्स को उसी ऐप को यूज़ करते हुए ग्रेड्स भी दे सकते हैं। उन ऐप्स में आपकी जैसे गूगल क्लासरूम है, कहूत, ये कोई न्यू ऐप होगी शायद, गूगल क्लासरूम तो मैंने सुना है बट ये वाली नहीं सुनी है। Parents to make use of the educational apps to interact more closely with the teachers and thus monitor the progress of their children. Parents के लिए भी एजुकेशनल ऐप्स जो हैं बहुत अच्छी हैं, क्योंकि पेरेंट्स जो हैं वो टीचर्स के साथ क्लोजली इंटरेक्ट हो सकते हैं और अपने बच्चे की प्रोग्रेस को मॉनिटर कर सकते हैं। In keeping with this trend, इस ट्रेंड के साथ साथ मैनी ऑनलाइन स्टडी रिसोर्सेज, बहुत सारे स्टडी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं ऑनलाइन, जैसे खान अकेडमी है, किप्स इंटरेक्टिव बुक्स है, as well as online study platforms भी हैं जैसे E D X and Coursera are now available by apps. Apps के थ्रू आप इनमें से बहुत सारे कोर्सेज आप सीख सकते हैं। तो ये है आपके एजुकेशनल ऐप्स के बारे में। फिर है आपकी दूसरी common apps social networking apps, जैसे आपका यूट्यूब है, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट है ना, बहुत सारी अनलिमिटेड आपकी सोशल नेटवर्किंग ऐप्स हैं which play an important role in communication. ये कम्युनिकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं social networking apps. The social media apps let you post images, videos and the other updates to your profile which can be shared with anyone. Social media apps से क्या कर सकते हो आप, इमेजेस पोस्ट कर सकते हो, वीडियोस पोस्ट कर सकते हो, या फिर अपनी प्रोफाइल में कोई अपडेट्स कर सकते हो जो आप हर किसी के साथ आप शेयर भी कर सकते हो। You can connect with anyone across the globe easily via such apps. ऐसी ऐप्स के थ्रू आप ग्लोबली यानी कि पूरे वर्ल्ड में किसी के साथ भी कांटेक्ट बना सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो, किसी से भी कहीं भी बात कर सकते हो। There are several types of social networking apps available today. अब बहुत सारी सोशल नेटवर्किंग ऐप्स हैं जो आज की डेट में अवेलेबल हैं। Some of the most popular ones are as follows. और कुछ पॉपुलर आपकी ऐप्स हैं वो आपको यहाँ पर दी हुई हैं, हम इनके बारे में अब हम पढ़ेंगे। अब यहाँ पर आपको एक क्विक क्विज दिया हुआ है, differentiate between native and hybrid apps. आप फर्स्ट पार्ट में हमने native apps and hybrid apps के बारे में पढ़ा था। I hope आप सभी ने देखा है, और नहीं देखा है तो सबसे पहले वो पार्ट देखिए और आपको डिफरेंस बताना है कमेंट सेक्शन में कि नेटिव एंड हाइब्रिड ऐप्स में क्या डिफरेंस होता है। तो हम पढ़ रहे हैं सोशल नेटवर्किंग ऐप्स और उसमें हम कॉमन जो सोशल नेटवर्किंग ऐप्स हैं आज की डेट में वो हम पढ़ने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला है आपका WhatsApp. With over two billion active users, दो बिलियन एक्टिव यूजर्स के साथ WhatsApp is one of the most popular instant messaging app world wide. WhatsApp जो है बहुत पॉपुलर इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप है। इंस्टेंट यानी बहुत जल्दी जिससे आप कांटेक्ट कर सकते हो, मैसेजेस कर सकते हो, और वो भी वर्ल्ड वाइड, पूरे वर्ल्ड में। Although initially it started as a text messaging app, all मतलब आपको ये बताया हुआ है कि व्हाट्सएप जब स्टार्ट हुआ था वो सिर्फ एक टेक्स्ट मैसेजिंग ऐप था, यानी कि आप उसमें सिर्फ टेक्स्ट टाइपिंग करके ही मैसेजेस कर सकते हो। WhatsApp has rapidly grown, WhatsApp का थोड़ा सा डेवलपमेंट हुआ, ग्रो हुआ WhatsApp, and now offers high quality voice as well as video calling. और इसमें अब क्या होता है, आप हाई क्वालिटी की वीडियो कॉल भी कर सकते हो, वॉइस कॉल भी कर सकते हो, और बहुत सारे व्हाट्सएप पे भी आपके पास फीचर्स अवेलेबल हैं, है ना। It has a simple interface, इसका बहुत ही सिंपल इंटरफेस है एंड मैनी यूजफुल फीचर्स, और इसमें बहुत सारे यूजफुल फीचर्स हैं that make it a very popular app, ठीक है। इसी वजह से ये बहुत ही पॉपुलर ऐप है। कौन सी? व्हाट्सएप। इसके बाद दूसरी पॉपुलर ऐप आती है आपकी Facebook. Facebook with nearly 2.7 billion active users, Facebook पर अबाउट 2.7 बिलियन एक्टिव यूजर्स रहते हैं। Continues to lead the social networking sites, ये भी एक बहुत ही फेमस और पॉपुलर सोशल नेटवर्किंग साइट है। It allows all the registered users to create their profile, post comments, exchange information, share links, photographs, chat, play games etcetera. तो फेसबुक की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, जितने भी इस पर रजिस्टर्ड यूज़र्स होते हैं आपको अपनी आईडी बनानी पड़ती है इस पर और अपनी प्रोफाइल बनानी पड़ती है, ठीक है। आप उसमें प्रोफाइल बना सकते हो, अपनी किसी की पोस्ट पर कमेंट्स भी कर सकते हो, अपनी इन्फॉर्मेशन को एक्सचेंज कर सकते हो, लिंक्स, फोटोग्राफ्स शेयर कर सकते हो, ठीक है, चैट कर सकते हो, गेम्स भी खेल सकते हो, और भी बहुत सारे हैं जो आप फेसबुक के थ्रू कर सकते हो। While initially it was PC based, जब स्टार्टिंग में आया था फेसबुक तो ये पीसी बेस्ड था, यानी कि कंप्यूटर पर ही चलता था। Facebook is now available as a pre installed app on most of the mobile phones and tablets, ठीक है। स्टार्टिंग में तो ये पीसी बेस्ड था, ओनली पर्सनल कंप्यूटर पर ही चलता था, लेकिन आज की डेट में अब ये प्री इंस्टॉल्ड ऐप रहता है बहुत सारे मोबाइल फोन्स में भी और टैबलेट्स में भी, यानी कि पहले से ही इंस्टॉल्ड रहता है ये।
ओके, अब यहाँ पर देखिए ये let's know मोर में क्या लिख रहा है, Candy Crush. In this game the players complete levels by swapping coloured pieces of candy on a game board. Candy Crush, ठीक है, बहुत फेमस गेम है कैंडी क्रश। इस गेम में क्या होता है, प्लेयर्स जो होते हैं लेवल्स वन बाय वन करके लेवल्स कंप्लीट करते हैं और उसमें क्या करना होता है, जो कैंडी के पीसेज होते हैं, एक गेम बोर्ड होता है उसमें कैंडी के पीसेज लगे रहते हैं और उनमें आपको सेम कलर की कैंडीज़ को स्वैप करके कंप्लीट करना होता है टारगेट, है ना। अब इसके बाद आपकी नेक्स्ट सोशल नेटवर्किंग साइट आती है Twitter. Twitter is a social networking app where people communicate in short messages called tweets. Twitter आपकी एक सोशल नेटवर्किंग ऐप है जहाँ पर लोग कम्युनिकेट करते हैं शॉर्ट मैसेजेस में। शॉर्ट मैसेजेस में उन्हें हम बोलते हैं tweets. Tweeting is sending short messages to anyone who follows you on Twitter with the expectation that your messages are useful and interesting to someone in your audience. Tweeting एक क्या होता है, ट्वीटिंग करना यानी कि शॉर्ट मैसेजेस किसी को भी भेजना और किसी को भी मतलब जो आपको फॉलो करता है ट्विटर पर, और इस एक्सपेक्टेशन के साथ ये सोचकर उन्हें मैसेजेस, शॉर्ट मैसेजेस भेजना कि आपके मैसेजेस उनके लिए यूज़फुल हैं और किसी के लिए इंटरेस्टिंग हैं। Messages sent with this app were initially restricted to 140 characters. इस मैसेजेस, इस ऐप में जो स्टार्टिंग में मैसेजेस भेजे जाते थे ना इस ऐप के थ्रू, वो सिर्फ 140 कैरेक्टर्स के ही मैसेज भेजे जा सकते थे, ठीक है, 140 लेटर्स यानी बस। However with the advent of smartphones, जैसे जैसे अब स्मार्टफोन्स का एडवेंचर हुआ, वो एडवांस हुए, the users began to find this as an unnecessary hindrance. तो यूज़र्स को लगा कि एक अननेसेसरी का हिंड्रेंस है, यानी कि किसी को बात करनी है तो 140 कैरेक्टर्स में कैसे बात कर सकता है, है ना। तो इन्हें यूज़र्स को ना जैसे जैसे स्मार्टफोन्स में फीचर्स आने लगे अलग अलग तरह के, तो यूज़र्स को ट्विटर एक अननेसेसरी हिंड्रेंस लगा ट्विटर पर कि ये 140 कैरेक्टर्स की लिमिट दे दी कि इससे अलग एक्स्ट्रा आप बात कर ही नहीं पाओगे फिर, है ना। तो अब ट्विटर ने क्या किया, क्योंकि लोग इसे अनइंस्टॉल करने लगे थे, है ना, तो इसीलिए ट्विटर ने इस लिमिट को डबल कर दिया, यानी कि users now get 280 characters पर ट्वीट, यानी कि यूजर्स जो है एक ट्वीट में 280 कैरेक्टर्स ही लिख सकते हैं, इसलिए उसने डबल कर दिया है ट्विटर पे। तो ये तीन तो ये थी, ठीक है। अब उसके बाद दूसरी और सोशल नेटवर्किंग ऐप्स दी हुई हैं, जिसमें सबसे पहले है Instagram. It is another app that is use for social networking. Social networking के लिए ऐप यूज़ करी जाने वाली दूसरी ऐप है। People commonly use it to express their views और शेयर फोटोग्राफ्स। पीपल जो इसे इंस्टाग्राम को यूज़ करते हैं वो अपने व्यूज़ शेयर करने के लिए और अपने फोटोग्राफ्स शेयर करने के लिए इंस्टाग्राम का यूज़ करते हैं। उसके बाद दूसरी है LinkedIn. It is a networking app, ये भी एक आपकी नेटवर्किंग ऐप है which is commonly use for sharing business and professional information, जिसे कॉमनली यूज़ किया जाता है बिजनेस या फिर प्रोफेशनल इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए। फिर एक और है आपकी Reddit. It is a social news aggregation app. ये सोशल न्यूज़ एग्रीगेशन ऐप है। Registered users can upload news stories और links and the other users can rate these stories by voting them up और डाउन। ठीक है, रेडिट ये आपका न्यूज़ एग्रीगेशन ऐप है। यहाँ पर न्यूज़ से रिलेटेड आपको जो भी रोज़ की खबर होती है ना, इंडिया की या कंट्री की, उसके बारे में आपको न्यूज़ मिलती है। तो रजिस्टर्ड यूज़र्स जो होते हैं इस ऐप पर वो न्यूज़ अपलोड कर सकते हैं, स्टोरीज़ अपलोड कर सकते हैं, लिंक्स प्रोवाइड कर सकते हैं, और जो दूसरे यूज़र्स होते हैं वो इन स्टोरीज़ को या फिर जो भी न्यूज़ अपलोड हो रही है उन्हें रेट करते हैं, उन्हें रेटिंग देते हैं। कैसे रेटिंग देते हैं? उन्हें वोट देकर अप या डाउन, ठीक है। The stories with the most up votes are move to the top of the category. और जिन स्टोरीज पर मोस्ट अप वोट्स आते हैं यानी कि हाई वोट्स आते हैं उन्हें कैटेगरी के टॉप पर लगा दिया जाता है। तो ये आपके लोगो दिखाया हुआ है इंस्टाग्राम, लिंक्डइन एंड रेडिट। अब यहाँ पर देखिए नो द फैक्ट में क्या दिया हुआ है, DigiLocker. It is a mobile app, ये भी आपकी एक मोबाइल ऐप है। It offers a cloud account for each Aadhaar holder to access his her authentic documents certificates. DigiLocker आपकी एक मोबाइल ऐप है जो एक क्लाउड अकाउंट देता है हर एक आधार होल्डर को, जिनके पास भी आधार कार्ड है उन्हें एक अकाउंट बनाना होता है डिजी लॉकर पर, ताकि वो अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन या पर्सनल सर्टिफिकेट्स को एक्सेस कर सकें। It also offers one G B of storage space for each user to access the scan copies of the legacy documents. और ये जो डिजी लॉकर है ये one G B storage space भी देता है हर यूज़र को, ताकि वो स्कैन कॉपीज़ जो इनके लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी स्कैन कॉपीज़ को क्या कर सके, एक्सेस कर सके। तो ये डिजी लॉकर ऐप में होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब चैप्टर में। तो अभी हमने एजुकेशनल ऐप्स पढ़ी थी, उसके बाद हमने सोशल नेटवर्किंग ऐप्स पढ़ी, अब हम पढ़ेंगे entertainment apps. If you have a smartphone, अगर आपके पास स्मार्टफोन है, you can find a lot of entertainment apps on it. तो आपको बहुत सारी एंटरटेनमेंट वाली ऐप्स आपको मिल जाएंगी उस पर। While many of these apps are free to use, कुछ ऐप्स आपकी इसमें ऐसी होती हैं जो आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो, ठीक है, उस पर कोई चार्जेस नहीं होते। Some charge a fee for their premium services, और कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जो अपनी प्रीमियम सर्विसेज के लिए, अपनी एडवांस सर्विसेज के लिए क्या करते हैं, चार्जेस पे करने पड़ते हैं आपको। If you wish to watch a movie, catch up on your favourite TV serial और watch some sports, you can install and use Hotstar. अगर आप चाहते हो कि आपको कोई मूवी देखनी है या अपना कोई फेवरेट टीवी सीरियल देखना है या फिर आपको कोई स्पोर्ट देखना है, तो आप हॉटस्टार को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो, Hotstar app. Okay, are you a music lover? क्या आपको गाने पसंद है? If yes then Gaana, Hungama music and several other apps bring your favourite tunes right on your phones. तो उसके बाद आ, मतलब आपको अगर म्यूज़िक पसंद है तो गाना, हंगामा म्यूज़िक और बहुत सारी ऐप्स ऐसी हैं जो आपकी फेवरेट सॉन्ग्स को आपके फ़ोन पर अवेलेबल कर देती हैं। Other apps are also available that allow a user to record and edit one's own music. और बहुत सारी ऐप्स तो ऐसी भी अवेलेबल हैं आज जिससे आप अपनी साउंड, अपने ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो, एडिट कर सकते हो अपने खुद के म्यूज़िक को। Do you fancy watching the latest blockbuster at your favourite multiplex? क्या आपको पसंद है कि कुछ जो भी फेवरेट आपका मल्टीप्लेक्स है, ठीक है, वहाँ पर आपको अपना लेटेस्ट ब्लॉकबस्टर मूवी देखनी है। The book my show app allows you to check timings, read reviews and obtain tickets for plays, concert, sports and many other events. तो बुक माई शो ऐप आती है जिससे आप टाइमिंग्स भी देख सकते हो, रिव्यूज़ भी पढ़ सकते हो वहाँ पर लोगों के, और टिकट्स भी आप ऑब्टेन कर सकते हो, कोई भी प्ले हो, कॉन्सर्ट हो, स्पोर्ट्स हो या फिर कोई भी इवेंट हो, है ना। If you are a game lover, आपको गेम खेलना पसंद है, you can enjoy many gaming apps. आपको बहुत सारी गेमिंग ऐप्स भी मिलती हैं। These apps have a huge fan base from all the age groups. और ये जो गेमिंग ऐप्स होती हैं इनका बहुत बड़ा फ़ैन बेस होता है क्योंकि सभी एज ग्रुप्स के लोगों को गेम खेलना पसंद होता है। There are various categories in these apps. In apps में बहुत सारी गेमिंग्स होती हैं, सॉरी इन ऐप्स में बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, जैसे स्पोर्ट्स की अलग, स्ट्रेटजी गेम्स अलग आते हैं, एक्शन गेम्स अलग होते हैं, रेसिंग गेम्स अलग होते हैं, फाइटिंग गेम्स अलग होते हैं, ऐसे बहुत सारी कैटेगरीज बन जाती हैं। तो ये हैं आपकी एंटरटेनमेंट ऐप्स। इसके बाद आती है आपकी banking and finance apps. Banking and finance apps में क्या बोल रहा है, almost all the banks have their own apps today. आज की डेट में जितने भी बैंक्स हैं ऑलमोस्ट सभी की खुद की अपनी ऐप्स होती हैं। These apps allow quick and easy access to most of their services and products. ये जो ऐप्स होती हैं ये अपनी सर्विसेज और अपने प्रोडक्ट्स का क्विक एंड ईजी एक्सेस देते हैं इन ऐप्स के through. One can check the balance in his account, open fix deposit F Ds जिसे हम बोलते हैं, pay utility bills, transfer money to another account, order a cheque book और demand draft and many other activities through these apps. कोई भी पर्सन है जिनके बैंक की कोई ऐप है तो उसके थ्रू वो अपने अकाउंट में बैलेंस देख सकते हैं, एफडी ओपन कर सकते हैं, यूटिलिटी बिल्स पे कर सकते हैं, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी के भी अकाउंट में, चेकबुक या डिमांड ड्राफ्ट ऑर्डर कर सकते हैं और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ वो कर सकते हैं इन ऐप्स के through. With the Indian government encouraging the use of cashless transactions, digital wallet apps like Paytm, Pockets from ICICI bank, YONO from SBI and many more similar apps allow the user to make quick and easy monetary transactions. अब इंडियन गवर्नमेंट जो है उसने बहुत ज़्यादा मतलब भारतीय सरकार एनकरेज कर रही है कि कैशलेस ट्रांजैक्शंस हों, है ना, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस हो, यानी तो डिजिटल वॉलेट ऐप्स आ गए हैं, जैसे पेटीएम बहुत फेमस है, ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक ने पॉकेट्स अपनी ऐप बनाई है, योनो एसबीआई ने बनाई है और बहुत सारी ऐसी ऐप्स हैं जो यूज़र्स को अलाउ करती हैं ताकि वो ईजी और जल्दी से मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस कर सकें, यानी कि मनी ट्रांसफ़र कर सकें। इसके अंदर आती है आपकी एक money control. For the latest information on the global and Indian stock markets, पूरे वर्ल्ड की और इंडियन स्टॉक मार्केट्स की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए money control app proves to be beneficial. बहुत बेनिफिशियल है money control app. It covers the Bombay stock exchange BSE, ठीक है, इसके अंदर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज आता है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज आता है एंड बहुत सारे mutual funds, commodity and currency market आती है। यूजिंग देयर पोर्टफोलियो ट्रैकर, उनके पोर्टफोलियो ट्रैकर को आप यूज़ कर सकते हो। One can keep in touch with the swings of the market. Market में जो भी उतार चढ़ाव होता है तो उस समय आप टच में रह सकते हो, आप देख सकते हो कि किसका प्राइस कहाँ जा रहा है and take appropriate and timely decisions, और आप टाइमली और सही डिसीजंस ले सकते हो। ओके, दूसरी अगली ऐप आती है आपकी ई कॉमर्स, ठीक है, बैंकिंग एंड फाइनेंस ऐप्स हो गया हमारा, अब आता है ई कॉमर्स। बाइंग और सेलिंग ऑफ गुड्स और सर्विसेज गुड्स और सर्विसेज को खरीदना या बेचना यूजिंग इलेक्ट्रॉनिक मीन्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मीन्स के थ्रू, उसे हम बोलते हैं e commerce. The rapid increase in the use of mobile technology and desire of people to get things done quickly has prompted the e commerce companies to opt for mobile apps to supplement their business. अब मोबाइल टेक्नोलॉजी का यूज़ इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है और लोगों की ये इच्छा रहती है कि काम उनका बहुत जल्दी हो जाए, सो ठीक है, तो इस वजह से ई कॉमर्स कंपनीज ने मोबाइल ऐप्स को ऑप्ट किया है, ठीक है। मोबाइल ऐप्स के थ्रू वो अपने बिजनेस को सप्लीमेंट करते हैं, ई कॉमर्स करते हैं। यानी this segment has become so important that some e commerce companies have started giving preference to the app based solutions and are discontinuing their e commerce websites. इस सेगमेंट ने, ये सेगमेंट इतना इंपॉर्टेंट हो गया ई कॉमर्स वाला कि कुछ ई कॉमर्स कंपनीज ने अपने ऐप बेस्ड सॉल्यूशंस देने स्टार्ट कर दिए हैं और ई कॉमर्स वेबसाइट्स को वो डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, यानी कि ऐप्स बना दिए हैं उन्होंने ई कॉमर्स के लिए। कुछ most popular e commerce apps जो आपको ऑनलाइन शॉपिंग का क्या फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं, फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन, स्नैपडील, शॉपक्लूज़ और भी बहुत सारी आती हैं लाइक मीशो, है ना। तो ऐसे इसे हम बोलते हैं ई कॉमर्स, ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करना। अभी देखो अगला टॉपिक आता है आपका download and downloading and installing an app. आपको अगर कोई भी ऐप इंस्टॉल करनी है, डाउनलोड करनी है एंड इंस्टॉल करनी है तो आपको क्या करना होगा। Following steps will help you download and install on app an app on your mobile phone और टैबलेट। इन स्टेप्स को आप फॉलो करिए ताकि आप कोई भी ऐप को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हो अपने मोबाइल फ़ोन पर भी या फिर टैबलेट पर भी। Tap on the Play Store icon on the screen of your device. आपकी स्क्रीन पर ये वाला जो रेड सर्कल में है ये आइकन है प्ले स्टोर का, इस पर आप टैप कीजिए। Type the name of the app in search bar that you wish to download. ठीक है, ऐप आपने ओपन करी और वहाँ पर आपका सर्च बार आएगा ऊपर, जैसा आपको यहाँ पर दिखा रखा है, ये सर्च बार बोलते हैं इसे, ठीक है। यहाँ पर टैप कीजिए और वहाँ पर आप लिख दीजिए, नेम टाइप कर दीजिए किसी भी ऐप का। If you do not know the specific name, type a general description of the job that the app does. अगर आपको कोई स्पेसिफिक नेम नहीं पता है तो आप एक जनरल डिस्क्रिप्शन लिख दीजिए उस ऐप का जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हो, जो काम वो करती है ऐप, है ना। फॉर एग्जांपल एजुकेशनल ऐप्स, अगर आप चाहते हो एजुकेशनल ऐप्स देखना तो आप यहाँ पर लिख दीजिए एजुकेशनल ऐप्स फॉर, जैसे यहाँ पर लिखना है ना eighth students, it will display the relevant list of apps, तो उससे जुल-, मिलती जुलती लिस्ट आपके स्क्रीन पर आ जाएगी। Now select the most suitable one by tapping on the name of the app, और आप किसी भी जो आपको अच्छी लग रही है ऐप आप उस पर टैप कीजिए, ठीक है, उसे ओपन कीजिए। Additional information about the app will be displayed including, including whether any fee needs to be paid. वो जब आप उस ऐप को खोलोगे, मान लीजिए आपने ये एक्स्ट्रा मार्क्स वाली ऐप खोली, एक्स्ट्रा सॉरी एक्स्ट्रा मार्क्स आ रही है, बायजूस आ रही है, तो आपने एक्स्ट्रा मार्क्स वाली खोली तो वहाँ पर आप देखोगे नीचे उसके एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको उस ऐप के बारे में मिल जाएगी, और वहाँ पर यह भी लिख रहा होगा कि आपको कोई चार्ज तो पे नहीं करना है। Check out the reviews and comments of the previous users, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा और नीचे स्क्रॉल करोगे तो रिव्यूज़ और कमेंट्स भी मिल जाएंगे जो इन्होंने ये ऐप यूज़ कर रखी है, अगर आपको अच्छी लगती है, ठीक है। Then tap the install button, ठीक है? इंस्टॉल बटन आ रहा होगा वहाँ पर, इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए और वो आपकी ऐप इंस्टॉल हो जाएगी। The app will request you for permission to access specific information from your phone. App जो है आपसे रिक्वेस्ट मांगेगी कि आप उसे परमिशन दे दीजिए कुछ स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन आपके फ़ोन से एक्सेस करने के लिए। कंफर्म your consent, अपनी मंजूरी दीजिए and the app will download it and installed on your phone. तो ऐप आपकी डाउनलोड भी हो जाएगी और इंस्टॉल भी हो जाएगी फ़ोन पर। The app is now ready to use. तो इस तरीके से आप उस ऐप को यूज़ कर सकते हो डाउनलोड एंड इंस्टॉल करके। अब अगला टॉपिक आता है developing an app using App Inventor. तो इसमें हम देखेंगे कि एक ऐप आप कैसे डेवलप कर सकते हो ऐप इन्वेंटर को यूज़ करके। Looking at the different apps available at Play Store is an amazing experience. अब प्ले स्टोर पर आप बहुत सारी ऐप्स देख सकते हो, बहुत अच्छा भी लगता है, but it may give you the impression that it is very difficult to make your own app, but it is not so. लेकिन आपको ऐसा लगेगा कि बहुत डिफिकल्ट है अपनी खुद की ऐप बनाना, लेकिन ऐसा नहीं है। There are several sites that allow you to make your own app in a very short span of time. बहुत सारी साइट्स ऐसी हैं जो आपको परमिशन देता है कि आप अपनी खुद की ऐप बना सकते हो और थोड़े से ही टाइम में। Let us use M I T App Inventor to develop an app. ठीक है, एक ऐप इन्वेंटर की नेम दी हुई है M I T app inventor. तो इसके थ्रू आप एक ऐप हम डेवलप करेंगे अब यहाँ पर। It is an open source web application application originally provided by Google. ये आपका ओपन सोर्स वेब एप्लीकेशन है जो ओरिजिनली गूगल के द्वारा प्रोवाइड करा जाता है ये वाली application, and now maintain by the M I T Massachusetts Institute of Technology, Massachusetts, है ना। तो एम आई टी के द्वारा ये ऐप अब मेंटेन करी जाती है। It is an easy and innovative platform to introduce programming and app creation to beginners. ये एक बहुत ही ईजी और इनोवेटिव प्लेटफॉर्म है ताकि आप इस यहाँ पर प्रोग्रामिंग भी सीख सकते हो और ऐप क्रिएशन भी सीख सकते हो। ठीक है, ऐप बनाना यहाँ पर आप सीख सकते हो। To develop an app using App Inventor app, तो ऐप इन्वेंटर को यूज़ करके अगर आपको ऐप अपनी डेवलप करनी है तो आपको ये करना होगा। फॉलोइंग स्टेप्स आप देखिए। Open a browser, browser open कीजिए and type the URL. आपको एक यूआरएल टाइप करना पड़ेगा W W W dot app inventor dot M I T dot E D U in the address bar. Okay, click on the create apps, create apps पर क्लिक कीजिए। Button in the top left corner, आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर एक बटन मिलेगा क्रिएट ऐप्स का, उस पर क्लिक कीजिए। Sign in with your Google account, अपना गूगल अकाउंट से साइन इन कीजिए। आफ्टर सक्सेसफुली साइनिंग इन, अगर आपने सक्सेसफुली अच्छे से साइन इन कर लिया, then you have to accept the terms of service policy. Service policy की टर्म्स होंगी वो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। वेलकम स्क्रीन आ जाएगी, क्लिक ऑन कंटिन्यू, कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। You will get a new window, आपको न्यू विंडो मिलेगी giving you options to go through the tutorials etcetera और to start a new project. तो एक नई विंडो मिलेगी जहाँ पर आपको ऑप्शंस मिलेंगे कि आपको ट्यूटोरियल देखना है, ठीक है, यानी कि एक वीडियो देखने को मिलेगा जिस पर आप सीख सकते हो कि आप कैसे ऐप बनाओगे या फिर आपको एक न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है। ठीक है, तो पहले आप इन ऐप्स इस स्टेप्स के थ्रू आपको जाना होगा।
तो मान लीजिए उन ऑप्शंस में से आपको एक न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है तो आपको ये स्टेप्स आगे पूरा फॉलो करना होगा जो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ठीक है, पूरी ऐप के बारे में अब हम पढ़ेंगे कैसे कैसे डेवलप होगी। देखो यहाँ पर बता रखा ना प्रोजेक्ट कैसे स्टार्ट करोगे, ऐप कैसे डिज़ाइन करनी है, फिर उसके बाद एक ऐप में आपको कोडिंग करनी पड़ती है, वो सब हम यहाँ पर देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। एंड नेक्स्ट लेक्चर में ये चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाएगा और उससे नेक्स्ट लेक्चर में हम कर लेंगे क्वेश्चन आंसर्स। एंड प्लीज़ हमें सपोर्ट करते रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.